तेरा उड़ा पतंग मेरा हवा में होके मलंग। मैं चौड़ाई घर बार मेरा ओ मखना वे मखना अब तू ही है संसार में।
अस्सलाम वालेकुम मैम जी, एक क्वेश्चन है इस वीडियो में, जहाँ पे बेस बनाती है और कंटोरिंग ब्लशन वगैरह करने के बाद ये वाइट कलर का जो पाउडर फिट है, क्या इससे जो मेकअप है वो ज़्यादा इन्हेंस होता है? का लगाने का क्या मतलब है और हम कौन सा लगा सकते हैं? अगर हमें लगाना है तो हम कौन सा लगा सकते हैं?
जी तो आज के क्वेश्चन के हिसाब से मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इस पाउडर को हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं और क्यों यूज़ करते हैं। जी, इसको बेसिकली बेस को सेट करने के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि बेस जो है वो हम लोग या तो स्टिक से बनाते हैं जो कि टोटली ऑयली होती है, या एच डी बेस होती है वो भी ऑयल बेस्ड होती है, फाउंडेशन होती है जो ऑयल और मॉइस्चर का बेस होता है एक, और उसमें फिर क्या होता है कि आपकी बेस स्लिप होती है, आप अपनी जगह से छोड़ जाती है स्किन को, क्रैक्स आ जाते हैं, तो उनको फिक्स करने के लिए, उसको पक्का करने के लिए जिसे हम कह सकते हैं ना, हमें यूज़ करने पड़ते हैं translucent powders, setting powders, या आप कह लें ट्विन केक पाउडर्स होते हैं और प्रेस पाउडर्स वगैरह भी होते हैं। और आपको इसको कलर के हिसाब से यूज़ करना है। अगर आप setting powder जो है वो डार्क कलर पे लाइट कलर का यूज़ कर देंगे तो आप ग्रे टोन में चले जाएंगे, और लाइट पाउडर जो है, सॉरी लाइट कलर पे डार्क पाउडर यूज़ करेंगे then आप फिर भी ग्रे पे चले जाएंगे। अगर आप ऑयली स्किन पे आ, कोई भी पाउडर यूज़ करते हैं तो चल जाएगा, लेकिन टाइम ड्यूरेशन कम हो जाएगा। आप उसको setting powder को देख के यूज़ करेंगे कि आप कौन सा यूज़ करें। लेकिन अगर आप ऑयली स्किन पे कोई भी पाउडर यूज़ करते हो तो वो चल जाएगा, अच्छा टाइम निकाल जाएगा। लेकिन अगर आप उस पर स्पेशली setting powder या foundation powder अप्लाई करते हो तो वो उसको क्रैकी कर देगा, एजिंग स्किन को भी क्रैकी कर देगा, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा एबिलिटी होती है कि वो आपकी स्किन को ड्राई कर देता है। दूसरा क्वेश्चन था कि ये आपको इन्हेंस करता है। जी हाँ, आप इसको हाईलाइटिंग एरिया पे अप्लाई करेंगे, भर भर के वहाँ लगाएं ताकि आपका वो थोड़ी देर के लिए जो है वो बेक हो जाता है तो वो सेट हो जाता है। लेकिन इसके बरअक्स अगर आप पूरे फेस पे लगाना चाह रहे हैं तो थोड़ा सा पाउडर लेके आप अपने ब्रश पे और उसको झाड़ के अपने पूरे फेस पे अप्लाई करें, और ये, ये बिल्कुल इसी तरीके से झाड़ के ब्रश आप ड्राई स्किन पे भी लगा सकते हैं और उनकी ये फुल कवरेज जो है हो जाएगी। तो ये आपने इन असूलों का ख़याल रखना है कि आपने किस तरीके से कौन सा पाउडर जो है कहाँ पे यूज़ करना है। इंशाल्लाह किसी दिन मैं आपके साथ बिल्कुल एक वीडियो बना के लेके आऊँगी जो आपको बता सकूँ कि कौन सा पाउडर कहाँ पर किस तरीके से हम लोग यूज़ करेंगे, कौन से स्किन पे। तो फिर आपको इंशाअल्लाह ताला और ज़्यादा पता चल जाएगा। तो आज की मेरी ये कोशिश कैसी लगी आप लोगों को, आप लोग बताइएगा ज़रूर। अगर कोई आ, बात आप पूछना चाहते हैं जिस तरह इन्होंने पूछी है तो मुझे बताइएगा। मुझे साइमा ख़ान को दुआओं में याद रखिएगा। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और स्किन टाइप के हिसाब से हमेशा अपनी बेस बनाइएगा। सर्द गर्म मौसम का भी ध्यान रखिएगा क्योंकि बाज़ दफ़ा सर्दियों में ऑयली स्किन जो है वो कॉम्बिनेशन में चली जाती है और कॉम्बिनेशन ड्राई में और ड्राई एक्स्ट्रा ड्राई हो जाती है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा, कलर्स का ध्यान रखिएगा तो कभी भी आपकी स्किन जो है वो ग्रे नहीं होगी बल्कि बहुत ही ज़बरदस्त आपकी बेस जो है वो बन जाएगी। कलर्स का ध्यान रखें, स्किन टोन का ध्यान रखें। अल्लाह हाफिज़।